नमस्कार, मेरा नाम Saurabh Dwivedi है। Baat Ghar Ki के एक और एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कहानी से शुरू करते हैं। नब्बे के दशक का कोई साल लीजिए, तीसरी या चौथी क्लास रही होगी। छुट्टी की घंटी बजने से पहले का अलसाया हुआ सातवां पीरियड। टेबल पर बेतरतीब पड़ी बारह रंग बिरंगे क्रेयॉन्स, स्केल, पेंसिल। आर्ट वाली मिस ने सीनरी बनाने को बोला है। सीनरी सुनते ही आपको एक कोरे कागज पर राइट हैंड साइड में एक चटक लाल सूरज टांगता हुआ दिखता है। आंख, नाक और स्माइली वाला सूरज हो सकता है ये। फिर हमने बनाया एक पेड़, बनाई एक नदी और बनाए चार नुकीले पहाड़। आखिरी में आया है घर का नंबर,
घर एक, मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर एक। UltraTech, India number one cement.
जिसके बगल से सोचिए तो देखिए तो एक पर्सनल नदी गुजर रही है। घर जहां पर सर्पीली सड़क आकर खत्म हो रही है या शायद वहीं से शुरू हो रही है। घर जिसका अपना खुद का एक पेड़ है, दो खिड़कियां हैं, एक दरवाजा है, कुछ गमले हैं। घर जिसका आज कुछ दशकों बाद आपके लिए मतलब पूरी तरह बदल चुका है। अब गमले, नदी, सूरज और चार चिड़ियों जैसे keyword B H K, corporate area, east facing में बदल चुके हैं। मैच्योरिटी आर्ट जैसे सातवें पीरियड को मैथ्स वाले पहले पीरियड में बदल देती है और हर सपना सवाल में कि क्या करें कि घर दिखने में भी अच्छा लगे, उसकी क्वालिटी अच्छी हो, उसे बनाना किफ़ायती हो और ज़रूरतों को साधते हुए अपने घर से जुड़े सारे शौक पूरे हो जाएं। आज aasan bhasha mein इस क्लास में अलग-अलग पीरियड में हम इन्हीं सवालों के उत्तर खोजने की कोशिश करेंगे। अपना घर बनाने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है बजट की प्लानिंग। अलग-अलग क्षेत्रों की भौगोलिक स्थिति, जलवायु, बिल्डिंग मटेरियल की लागत, कंस्ट्रक्शन का खर्च, जहां मकान बनना है उस क्षेत्र के नियम कानून, आपकी lifestyle और आपकी आर्थिक स्थिति के मिक्स एंड मैच से बजट की प्लानिंग की जाती है या की जानी चाहिए। अच्छा, बजटिंग के ये तरीके देश और परिस्थिति पर ही नहीं, काल पर भी निर्भर करते हैं, यानी बदलते दौर के ट्रेंड, तकनीक और बदलती ज़रूरतों पर। आमतौर पर घर की construction cost दो चीज़ों पर बांटी जा सकती है, Civil work और finishing work. aasan bhasha mein कहें तो Civil work जहां मकान के अंदर क्या, कैसे और कितना लगा है वाले सवालों का उत्तर देगा, वहीं finishing work मकान बाहर से कैसा दिखेगा इस सवाल का उत्तर देगा। Civil work क्या होता है? इसकी कॉस्ट में प्लिंथ, दीवारें, छत, चार दीवारी, पैराफीट, फर्श का काम और पलस्तर में इस्तेमाल होने वाले कच्चे माल की लागत शामिल होती है। कच्चा माल यानी ईंटें, सीमेंट, कंक्रीट, रेत वगैरह। इसके अलावा शटरिंग, ठेकेदार और लेबर खर्च को भी सिविल कॉस्ट का हिस्सा माना जाता है।
finishing work में क्या आता है? दरवाजे, खिड़कियां, लकड़ी का और काम, बिजली की फिटिंग, सैनिटरी की फिटिंग और ग्रिल वर्क। इसमें सुविधाओं के आधार पर फिनिशिंग कॉस्ट आमतौर पर पाँच सौ रुपये प्रति वर्ग फीट से लेकर तीन हज़ार रुपये प्रति वर्ग फीट तक आती है, यानी जिसकी जैसी इच्छा उतनी लागत। आमतौर पर घर बनाने में औसतन लागत करीब डेढ़ हज़ार रुपये प्रति वर्ग फीट आती है। महंगे साजो सामान के साथ लग्जरी घरों के लिए करीब दो हज़ार रुपये प्रति वर्ग फीट तक पहुंच जाती है। लागत को डिटेल में समझने के लिए चलते हैं पहले पीरियड में, जो कि है मैथ्स का। घर का लेआउट बनवाकर सरकारी शुल्क जमा करने और परमिट वगैरह लेने में बजट का लगभग ढाई परसेंट खर्च होता है। नींव डालने के लिए होने वाली खुदाई के लिए बजट का तीन फीसदी खर्च होता है। बारह फीसदी खर्च होता है मकान की मजबूत नींव जमाने में। आरसीसी फ्रेमवर्क के काम में दस फीसदी, स्लैब ढालने से लेकर छत छपाने के काम में तीस फीसदी का खर्च। बजट का सत्रह फीसदी लगभग जाता है ईंट और प्लास्टरिंग में, दस फीसदी फर्श टाइलिंग में, बिजली की वायरिंग में आठ परसेंट, पानी की व्यवस्था करने में यानी प्लम्बिंग में आता है पाँच परसेंट का खर्च। घर के दरवाजे और खिड़कियों पर बजट की पाँच से आठ फीसदी तक लागत बैठती है। अपने मन मुताबिक पेंटिंग और इंटीरियर तय करने के बाद आती है full and final furnishing. Expert के अनुमान के मुताबिक इसमें साढ़े पाँच परसेंट की लागत आती है। वैसे मैथ्स का ये मुश्किल एग्जाम आप ओपन बुक बना सकते हो। कैसे? UltraTech की वेबसाइट पर कॉस्ट कंस्ट्रक्शन कैलकुलेटर और एस्टिमेटिंग टूल्स की मदद लेकर इससे घर बनाने से जुड़ी जानकारियां मसलन राज्य, शहर और कंस्ट्रक्शन एरिया डालकर आप बजट का बेहतर अनुमान लगा सकते हैं। घर बनाने से पहले बनवाते हुए ये सुनिश्चित करना जरूरी है कि आप आर्थिक रूप से सही रास्ते पर हैं। इसके अलावा लोकल एरिया में मिलने वाले बिल्डिंग मटेरियल से लेकर ट्रांसपोर्ट खर्च को बचाना भी आपकी प्राथमिकताओं में होना चाहिए। लेकिन कई बार लोकल एरिया में सामान इतना महंगा होता है कि ट्रांसपोर्ट जोड़कर भी ब्रेक इवन नहीं होता, और यही छोटे-छोटे फैसले कुल जमा बजट में बड़ा अंतर पैदा करते हैं। सामान की बर्बादी से बचने के लिए ज़रूरत से ज़्यादा ना खरीदें। सीमेंट, लोहा, ईंट, प्लम्बिंग, सैनिटरी, इलेक्ट्रिकल आदि का ब्रांड पहले तय कर लें। कंक्रीट का मिक्सचर, नीडल वाइब्रेटर जैसी आधुनिक मशीनों का इस्तेमाल करें। इसके साथ ही दीवारों को पानी के रिसाव और सीलन से बचाने के लिए घर बनाते समय ही घर की वाटर प्रूफिंग और डैम प्रूफिंग कराना एक ज़रूरी काम है। ये हो गई गणित की बात। लेकिन मकान बनाने में मैथ्स और इकोनॉमिक्स के अलावा बाकी सब्जेक्ट की भी पासिंग मार्क्स वाली जानकारी ज़रूरी है। जैसे किफ़ायती घर के लिए मकान का स्टैंडर्ड डिज़ाइन और ब्लूप्रिंट ज़रूरी है, तो इंजीनियरिंग वाले पार्ट को थोड़ा जान लेते हैं और इसके लिए चलते हैं दूसरे पीरियड में। ये है लॉ का पीरियड, विधिक का। कोस कोस में वाणी और चार कोस में पानी इंडिया में बदलता है, तो कंस्ट्रक्शन से जुड़े कानून भी उसी रफ्तार से बदलते हैं। जाहिर है इसे ठीक से ना समझा गया तो प्रोजेक्ट की समय सीमा और कंस्ट्रक्शन कॉस्ट बढ़ सकती है। जैसे आपकी ज़मीन इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया में है तो आपको नगर निकाय या ग्राम पंचायत से संपर्क करना होगा। इकोलॉजिकली सेंसिटिव यानी नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज की सीमाओं के 10 किलोमीटर के भीतर आने वाली ज़मीन।
ऐसे ही जिस भी विभाग के अधिकार क्षेत्र में आपकी प्रॉपर्टी या प्लॉट है, जैसे नगर निगम, पंचायत क्षेत्र, कैंट एरिया वगैरह, उससे कंस्ट्रक्शन की अनुमति लेनी होगी। केवल कंस्ट्रक्शन नहीं, बाकी अनुमतियों की भी लंबी फेहरिस्त है। दरअसल सैनिटेशन से लेकर पानी के पाइप तक और फ्लोर्स की संख्या से लेकर बिजली के कनेक्शन तक कुछ शहरों में डेवलपमेंट के नियम बड़े सख्त हैं, जिनका अप्रूवल लेने में समय और पैसा दोनों खर्च होता है। उदाहरण के लिए, यदि आप दिल्ली में दो मंजिला घर बनाने की प्लानिंग कर रहे हैं तो स्टिल्ट पार्किंग का होना ज़रूरी है। यदि आपके बिल्डिंग प्लान में ये प्रावधान नहीं है तो म्यूनसिपल बॉडी आपके प्लान को अप्रूवल नहीं देगी। दूसरा बिंदु आता है मैनेजमेंट का। निर्माण की समय सीमा का सटीक अनुमान लगाना और उस पर डटे रहना ज़रूरी है। ये आपको पहले से तय करना होगा कि कंस्ट्रक्शन कितने दिन में पूरा हो जाएगा। निर्माण के दौरान बदलाव की क्या गुंजाइश है, क्योंकि बाद में या बीच में होने वाले बदलाव आपके बजट को बिगाड़ सकते हैं, ये भी ध्यान रखें। बेहतर बजटिंग के लिए इंजीनियर से निर्माण का एस्टिमेट जरूर बनवा लें ताकि आपको एक अनुमान मिल जाए कि इस डिज़ाइन के हिसाब से मकान बनाने में कितना खर्च होगा। अब बारी समाजशास्त्र के पीरियड की। गुड्स के अलावा सर्विसेज यानी लेबर कॉस्ट को कैलकुलेट करके भी बजट की मिसमैनेजमेंट से बचा जा सकता है। Labour charges home construction cost का अहम हिस्सा है। अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग रेट। किसी स्ट्रक्चर के कंस्ट्रक्शन के लिए रेजिडेंशियल, कमर्शियल या इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स में लेबर कॉस्ट लगभग एक सौ चालीस रुपये से लेकर दो सौ रुपये वर्ग फीट तक होती है। हालांकि tiling, electric fitting, plumbing, painting, putty, door framing और फैब्रिकेशन की लागत सत्तर से सौ रुपये वर्ग फीट तक होती है। इंजीनियरिंग के अलावा अगर इलेक्ट्रीशियन की बात करें, प्लम्बर की बात करें, ठेकेदार की बात करें और सप्लायर की बात करें तो इसको चुनने में सावधानी ज़रूरी है। बहुत से कॉन्टैक्ट्स और आपके बहुत से संगी साथी रिश्तेदार लगेंगे इन तक पहुंचने में। घर बनाने का रिस्पेक्ट के एक्सपर्ट्स ऐसे चुनें जो काम को तय समय सीमा में और बजट के भीतर करने में सक्षम हो। उनका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा रहा हो, यानी उनके पुराने काम, लाइसेंस वगैरह को जांचने के बाद ही आप भविष्य में होने वाले कंस्ट्रक्शन की क्वालिटी और बजट को लेकर कुछ निश्चिंत हो सकते हैं। और सबसे ज़रूरी बात यह कि आप अपना घर बनवा रहे हैं, इसलिए निर्माण से पहले ही नहीं, उसके दौरान भी सजग रहें। हर पहलू पर कड़ी निगरानी ज़रूरी है। अब आउट ऑफ सिलेबस बात सुन लीजिए। मकान बनाने में कुछ खर्चे ऐसे भी होते हैं जो अचानक से आ जाते हैं, रैंडम एक्सपेंडिचर और मोर आफ्टर देन नॉट, ऐसा होता ही है। तो सलाह यही रहेगी कि इसकी तैयारी के लिए प्लान बजट में दस फीसदी धनराशि को पहले ही अलग कर लें। मकान बनाने में होने वाले छोटे छोटे खर्च को भी डायरी या मोबाइल के नोट्स में लिखते चलें, इससे आप खर्च और बजट में ठीक ठीक अनुमान के साथ आगे बढ़ सकते हैं। अगर सब कुछ वेल प्लान्ड हो तो construction cost कम की जा सकती है। इसके अलावा आधुनिक तकनीक के सहारे न केवल क्वालिटी में सुधार होता है बल्कि लागत को भी कम किया जा सकता है। और आखिरी में एक प्रार्थना, अपनी इस छोटी सी नोटबुक में सबसे पहले पेज में लिख लीजिए, फिजूल खर्ची से बचना है, घर बनाने के दौरान बीच में कोई बड़ा बदलाव करना चाहते हैं तब भी एक्सपर्ट से पूछें। और सबसे ज़रूरी बात, दिखावट से ज़्यादा आप बसावट पर फोकस करें। अपीयरेंस में फेरबदल अगले अप्रेजल का एरियर मिलने पर भी किया जा सकता है, है ना। तो भविष्य की उम्मीदों वाले इस नोट के साथ इस एपिसोड को यहीं पर रोकते हैं।
अगले एपिसोड में हम कंस्ट्रक्शन से जुड़े और भी बारीक पहलुओं पर विस्तार से बात करेंगे।
हमारा घर हमारे व्यक्तित्व का विस्तार होता है, क्योंकि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है। इसलिए घर बनाना शुरू करने से पहले ज़रूरी है कि आप सारी जानकारी जुटा लें, और यही करने की कोशिश है हमारी ये सीरीज़ Baat Ghar Ki Aasan Bhasha Mein. हमें उम्मीद है कि आज के एपिसोड ने आपकी मदद की होगी। अगर आपके मन में और भी कोई सवाल है तो डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पर क्लिक करें। मिलते हैं अगले हफ्ते नए एपिसोड के साथ।